नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का आज के इस वीडियो लेक्चर में। प्यारे साथियों, जो आज हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा कोशिका। कोशिका से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ये प्रश्नों की सीरीज आप लोगों को काफ़ी पसंद आ रही है और यहीं से मुझे भी मोटिवेशन मिलता है कि भाई और भी अच्छे अच्छे प्रश्न आप लोगों के लिए लेके आए जाएं। और मैं आपको बताना चाहूँगा, काफ़ी बच्चे पूछते भी हैं बार बार कि सर ये सीरीज़ बंद मत कर देना। बंद नहीं करेंगे, पूरा जो आपके जितने भी टॉपिक्स हैं वो सारे मैं यहाँ पर करवाऊंगा आपको। दूसरी एक चीज़ और पूछते हैं कि सर अब नेक्स्ट टॉपिक के प्रश्न कौन से, यानी कि किस टॉपिक के प्रश्न नेक्स्ट वीडियो में आप करवाओगे, ये भी आप पहले बता दो तो अच्छा रहेगा। तो बताना चाहूँगा कि जो आपका सिलेबस है उसमें जिस क्रम में आपके टॉपिक दिए गए हैं बिल्कुल उसी क्रम में मैं चल रहा हूँ। सबसे पहले केमिस्ट्री के पांच टॉपिक दिए गए थे तो पांचों टॉपिक्स के प्रश्न आपको करवाए जा चुके हैं। उसके बाद में अपना ये टॉपिक है कोशिका का, जिसके प्रश्न आज हम लोग डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में ऊतक के टॉपिक के प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे और इस प्रकार से सभी जो टॉपिक्स हैं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है ना, उनको हम लोग सबको कंप्लीट करेंगे साइंस में, ठीक है। और ये सीरीज आप सभी को पता है Ncert पर आधारित है पूर्ण रूप से, है ना। तो आपको Ncert books के ही इसमें प्रश्न देखने को मिलेंगे, है ना। कुछ एक आधा प्रश्न जरूर जो आया हुआ है वो ले लेते हैं, बाकी लगभग प्रश्न Ncert बुक से ही है। और आपको मैं दिखाऊंगा आज के इस टॉपिक में कि जो कर्मचारी चयन बोर्ड प्रश्न पूछता है वो कहाँ से पूछता है, है ना। बिल्कुल as it is line to line पूछ लेता है कभी-कभी Ncert books में से। और अपना तो जो सिलेबस बनाया गया है वो भी Ncert books में से ही बनाया गया है। तो अपने को बहुत ही अच्छे प्रकार से दसवीं तक की Ncert तो कम से कम पढ़नी ही पढ़नी है, जिससे कि हमें बहुत फायदा मिल सके, ठीक है। चलिए सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं। पहला अपना प्रश्न है कि सर्वप्रथम किसने बताया कि सभी कोशिकाएं पूर्ववर्ती कोशिकाओं से बनी होती हैं। सबसे पहले ये किसने बताया कि सभी कोशिकाएं जो पूर्ववर्ती कोशिकाओं से बनी होती हैं? रॉबर्ट हुक, ल्यूवेन हुक या एम स्लीडन तथा टी स्वान ने या विर्चो ने। तो देखिएगा यहाँ सबसे सही जो आंसर रहेगा वो रहेगा विर्चो। विर्चो ने ये बताया था कि सभी कोशिकाएं पूर्ववर्ती कोशिकाओं से बनी होती हैं और इन सब ने क्या-क्या कार्य किए थे वो सारी भी स्लाइड के ऊपर आ गए हैं। देखिए, कोशिका का सबसे पहले पता रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ में लगाया था। उसने कोशिका को कोर्क, कॉर्क की पतली काट में अनगढ़ सूक्ष्मदर्शी यानी खुद के द्वारा बनाई गई सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखा था, लेकिन ये मृत कोशिका थी, ठीक है। मृत कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने, ये बहुत आसान सी चीजें सबको पता है। ल्यूवेन होक, ल्यूवेन होक ने सोलह में सबसे पहले उन्नत सूक्ष्मदर्शी से तालाब के जल में स्वतंत्र रूप से जीवित कोशिकाओं का पता लगाया था। तो सबसे पहले जीवित कोशिका की खोज किसने की थी? ल्यूवेन हुक ने की थी। मृत कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी। रॉबर्ट ब्राउन ब्राउन ने 1831 में केंद्रक की खोज की थी। जेई पुरोकंज ने अठारह में कोशिका में स्थित तरल जैविक पदार्थ को जीव द्रव्य नाम दिया था। ठीक है? दो जीव वैज्ञानिक एम स्लीडन तथा टी स्वान ने कोशिका सिद्धांत के विषय में बताया। इस सिद्धांत के अनुसार सभी तथा पौधे तथा जंतु कोशिकाओं से बने होते हैं और वे जीवन की मूलभूत इकाई हैं। कौन? कोशिकाएँ। उसके बाद आए हैं विर्चो। विर्चो ने कोशिका सिद्धांत को और आगे बढ़ाया। उन्होंने बताया कि सभी कोशिकाएँ पूर्ववर्ती कोशिकाओं से बनी होती हैं, है ना? और नेक्स्ट आपका पॉइंट है कि 1940 में इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी खोज के बाद कोशिका की जटिल संरचना तथा बहुत से अंगकों को समझना संभव हो सका। तो ये जितने भी पॉइंट्स हैं साथियों, ये जितने भी पॉइंट्स हैं आपकी एनसीईआरटी की नाइन्थ क्लास की बुक में एज it is दिए गए हैं। आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो अगर आपके पास बुक नहीं है, नहीं तो आप वहाँ से इसको ज़रूर से ज़रूर पढ़ें, आपके बहुत ही काम की चीज़ है है ना? और यहाँ से सीधा सीधा प्रश्न जो है वो साथियों आराम से पूछा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, निम्न में से एक कोशिकीय जीव है। एक कोशिकीय जीव कौन सा है? अमीबा, क्लेमिडोमोनास, पैरामीशियम या उपरोक्त सभी। तो आप पाएँगे कि देखिए सबसे पहले इस पृथ्वी पर एक कोशिकीय जीव का विकास हुआ था, है ना? इसीलिए तो जो प्रश्न पूछा जाता है कि वही अंडे, अंडा पहले आया या मुर्गी, है ना, ऐसे प्रश्न पूछते हैं तो लोग अंडा आंसर करते हैं, वो इसलिए क्योंकि अंडा जो होता है एक कोशिकीय है वो, है ना, तो इसीलिए वो ऐसा आंसर दिया जाता है। तो एक कोशिकीय जीव जो है वो कौन सा है इसमें? तो सारे ही एक कोशिकीय, अमीबा भी है, क्लेमिडोमोनास भी है, पैरामीशियम भी है, तो सारे के सारे या क्या है आपके एक कोशिकीय जीव ही हैं। क्या है? एक कोशिकीय जीव ही हैं साथियों, सारे के सारे, अमीबा, क्लेमिडोमोनास, पैरामीशियम, है ना, सारे के सारे एक कोशिकीय जीव हैं। प्लेज्मा झिल्ली के संदर्भ में सत्य कथन बताना है। प्लेज्मा झिल्ली जिसको अपन कोशिका झिल्ली भी कहते हैं, प्लेज्मा झिल्ली जिसको क्या कहा जाता है? कोशिका झिल्ली, है ना, कोशिका झिल्ली भी इसको कहते हैं, कोशिका झिल्ली। और पादपों में एक कोशिका भित्ति और होती है, कोशिका भित्ति जो कि एक कठोर पदार्थ, कठोर आवरण है, ठीक है।
तो प्लेज्मा झिल्ली बोलो या कोशिका झिल्ली एक ही बात है, उसके संदर्भ में हमें सत्य कथन को ढूंढना है। पहला है, यह कोशिका की सबसे बाहरी परत है। सामान्य तौर पर देखें तो सबसे बाहरी परत है, जंतु कोशिका में सबसे बाहरी परत है, लेकिन पादप कोशिका की बात करें वहां नहीं है। लेकिन एक बार जंतु कोशिका के संदर्भ में बात ठीक है, जो कोशिका के घटकों को बाहरी पर्यावरण से अलग करती है, ठीक है। दूसरा पॉइंट है, प्लेज्मा झिल्ली कुछ पदार्थों को अंदर अथवा बाहर आने जाने देती है, यह अन्य पदार्थों की गति को भी रोकती है। बिल्कुल सही बात है, प्लेज्मा झिल्ली ही है ना, पदार्थों को अंदर और बाहर, जल अंदर आएगा बाहर जाएगा, ये डिसाइड करती है। अन्य पदार्थ अंदर आएंगे बाहर जाएंगे, डिसाइड करती है, ठीक है। इसीलिए इसे चयनात्मक पारगम्य झिल्ली या वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली के नाम से भी साथियों जाना जाता है। सारी बातें बिल्कुल ठीक हैं, इसलिए ऑप्शन आपका चार यहाँ पर हो जाएगा बिल्कुल सही। जो प्लेज्मा झिल्ली है ये साथियों लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है, ठीक है। किसकी बनी होती है? लिपिड और लिपिड व प्रोटीन की बनी होती है, लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है। कौन? कोशिका झिल्ली या आपकी प्लाज्मा झिल्ली, ठीक है। चलिए एक मिनट, हाँ जी, निम्न में से असत्य कथनों वाले कूट का चयन आपको करना है। पहला, कुछ पदार्थ जैसे कार्बन डाइऑक्साइड तथा ऑक्सीजन कोशिका झिल्ली के आर पार विसरण प्रक्रिया द्वारा आ जा सकते हैं। दूसरा है, पदार्थ की गति सदैव निम्न सांद्रता से उच्च सांद्रता की ओर होती है। तीसरा है, कोशिका के बाह्य पर्यावरण में CO2 की सांद्रता यदि कोशिका के अंदर CO2 की सांद्रता से कम है तो CO2 कोशिका में प्रवेश करती है। ये आपके तीन कथन हैं, कौन सा इसमें आ, सही है, है ना। हमें पूछा है असत्य कथनों वाला कूट। असत्य कथन कौन कौन से हैं पहले ये देख लो, उसके बाद ऑप्शन की तरफ हम लोग चलेंगे। पहला कथन है, कुछ पदार्थ जैसे कार्बन डाइऑक्साइड तथा ऑक्सीजन कोशिका झिल्ली के आर पार विसरण प्रक्रिया द्वारा आ जा सकते हैं। बिल्कुल विसरण प्रक्रिया के द्वारा ही होता है, तो जो पहला कथन है वो तो आपका बिल्कुल ठीक है। दूसरा, पदार्थ की गति सदैव निम्न सांद्रता से उच्च सांद्रता की ओर होती है, तो ये गलत है, ये गलत है साथियों, क्योंकि कहाँ कहाँ से कहाँ होती है? उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर, ठीक है, ये गलत है। इसकी जगह क्या आएगा? उच्च शब्द आना चाहिए था, उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की तरफ होनी चाहिए, ठीक है, ये सही रहेगा, इसलिए ये कथन क्या हो गया? गलत हो गया। कहने का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए एक आपके पास ये पात्र है जिसमें जल की मात्रा अधिक है, है ना, जल अधिक है यहाँ, इस प्रकार से दिखा देता हूँ, और इधर जल है मान लीजिए कम, डाउन एरो से दिखा देंगे, तो यहाँ से यहाँ अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की तरफ जाएगा। जल अधिक होने का मतलब है ये विलयन कैसा है, तनु विलयन मान सकते हैं अपन, है ना, तनु विलयन, यानी जल अधिक तो विलयन क्या होगा, पतला होगा। जैसे नमक और जल का मान लीजिए हम मिश्रण लेते हैं, नमक और जल के मिश्रण में अगर जल ज्यादा है, जल ज्यादा है मतलब मिश्रण आपका जो विलयन होगा आपका वो पतला होगा। जल अगर ज्यादा यानी विलायक ज्यादा है तो क्या हो जाएगा, विलयन पतला हो जाएगा साथियों, तो उसको तनु विलयन कहेंगे, ठीक है। और अगर बोले सांद्र विलयन है, इसका मतलब वहां जल की मात्रा कम है और जो विलय पदार्थ उसकी मात्रा के एक प्रकार से तनु विलयन की अपेक्षा अधिक है, इसलिए उसको सांद्र विलयन बोल दिया गया है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। तो तनु विलयन से सांद्र विलयन की तरफ ही हमेशा पदार्थ गति करते हैं, या विलयन में गति देखें तो तनु से सांद्र की तरफ होगी। लेकिन अगर पदार्थ की पर्टिकुलर बात करें तो जहां जिस पदार्थ की मात्रा अधिक है वो कम की तरफ जाएगा हमेशा, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। तो पदार्थ की गति सदैव उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर होती है, ऐसा होना चाहिए था, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है, इसलिए ये कथन आपका क्या हो गया, गलत हो गया। उसके बाद में तीसरा जो पॉइंट है वो क्या है, कोशिका के बाह्य पर्यावरण में, ये हमने कोशिका ले ली है, बाह्य पर्यावरण, पर्यावरण है, यहाँ पे CO2 जो है उसकी सांद्रता यदि कोशिका के अंदर CO2, कोशिका के अंदर CO2 ले ली, सांद्रता से कम है, यानी बाहर तो है इसकी मात्रा कम, अंदर है ज्यादा CO2 की मात्रा, तो CO2 कोशिका में प्रवेश करेगी। तो क्या CO2 ये प्रवेश करेगी? अभी तो मैंने आपको बताया है कि अगर सांद्रता अधिक है तो अधिक से कम की तरफ जाता है, यानी कि बाहर जाएगा। जाहिर सी बात है CO2 क्या जानी चाहिए, बाहर जानी चाहिए, प्रवेश नहीं करेगी, कोशिका से बाहर जाती है एक प्रकार से CO2 इस स्थिति में, ठीक है। CO2 निकलेगी कोशिका से, और इसी के आधार पे गैसों का आदान प्रदान जो है वो अपने शरीर में कोशिकाओं में होता है। यानी कि कोशिका में जब CO2 की मात्रा बहुत अधिक बढ़ जाती है तो क्या होता है, बाहर अपने सांद्रता कम है CO2 की, कोशिका में अंदर है तो कोशिका CO2 को बाहर भेज देती है आपकी पारगम्य झिल्ली के द्वारा, ठीक है। और अगर, अगर CO2 की मात्रा बाहर बहुत ज्यादा है, सांद्रता ज्यादा है, अंदर कोशिका में कम है, तो अंदर चली जाएगी CO2। Same यही काम होता है O2 के लिए। ऑक्सीजन अगर बाहर ज्यादा है, सांद्रता ज्यादा है, ऑक्सीजन में, आपकी जो कोशिका है उसमें ऑक्सीजन की मान लीजिए कमी है, तो बाहर से अंदर की तरफ ऑक्सीजन कोशिका में प्रवेश कर जाएगी, ठीक है। उम्मीद है आप बहुत अच्छे से समझे होंगे। आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, यानी कि दूसरा और तीसरा जो कथन है यहाँ पे दोनों ही गलत दिए गए हैं, इसलिए असत्य कथनों को पहचानना था, इसलिए ऑप्शन नंबर चार इस प्रश्न का सही आंसर साथियों हो जाएगा। स्क्रीनशॉट आप लोग चाहो तो ले सकते हो।
अगला प्रश्न, यदि कोशिका को तनु विलयन वाले माध्यम में रखा जाता है तो निम्न में से सही कथन नहीं है। सही कथन नहीं है। सही कथन नहीं होने का मतलब हमें गलत कथन ढूँढने हैं, यानी कि हमें ढूंढना है गलत कथन, सीधी सी बात है। और विलयन कैसा है? तनु विलयन है। पहला कथन है, विलयन का जल कोशिका में प्रवेश करेगा, दूसरा कोशिका से जल विलयन में बाहर आ जाएगा, कोशिका से जल विलयन में बाहर आ जाएगा, ठीक है, यानी कोशिका से बाहर आ रहा जल, और पहले ऑप्शन में विलयन का जल कोशिका में प्रवेश कर रहा है। तीसरा, ऐसे विलयन को अल्प परासरण दाबी विलयन कहते हैं। तो निम्न में से जो कथन सही नहीं, यानी कि गलत कथन कौन सा है, देखिएगा। सबसे पहले तनु विलयन का अर्थ क्या होगा, है ना, इधर ही लिख लेते हैं। तनु विलयन, तनु तनु विलयन का मतलब मैंने अभी आपको बताया, यानी कि जिसमें पानी की मात्रा क्या ज्यादा, पानी ज्यादा जिसमें, ठीक है, जल यानी ज्यादा। उसके बाद में जल की बात है, जल ही लिख लेते हैं, पानी की जगह सही शब्द रहेगा जल, है ना, जल। तनु विलयन मतलब जल ज्यादा, और जैसे अपने विलयन जो नमक और पानी का मान लीजिए, नमक और जल का है, ठीक है, तो अगर जल ज्यादा तो नमक हमने उसमें क्या ले रखा है, कम, नमक कम, नमक या चीनी कम हो जाएगी। इसमें हमने क्या किया, कोशिका को डाला है। तनु विलयन है, इसका मतलब पानी बाहर ज्यादा है, ये इसमें क्या है, ये जल का आप पात्र मान सकते हो, ठीक है, ये क्या मान सकते हो आप, जल का एक पात्र मान सकते हो। उसमें हमने क्या डाल दी, एक कोशिका साथियों हम लोगों ने उसमें डाल दी है, ठीक है, ये कोशिका है और इस कोशिका में पानी जो है वो कम है, बाहर क्या है, पानी ज्यादा है, ठीक है, पानी यहाँ पे क्या है ज्यादा, ऐसे तीर दिखा देता हूं मैं, इसमें क्या है, कम है, यही है तनु विलयन का मतलब यही हुआ कि बाहर ज्यादा कोशिका में कम। पहली बात है, पहली बात कथन पढ़ने से पहले आप बताना चाहो तो क्या बताओगे कि भाई पानी जो है वो, जल जो हो बाहर क्या है, जल ज्यादा है, और हम जानते हैं जल की सांद्रता अगर बाहर ज्यादा है, जल की सांद्रता ज्यादा होने का मतलब जल ज्यादा होना, ठीक है, तनु विलयन का मतलब बाहर जल ज्यादा होना, ठीक है, तो उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की तरफ यानी कि जल इसमें क्या करेगा, कोशिका में प्रवेश करेगा, यही होना चाहिए, जल कोशिका में जाना चाहिए तो विलयन का जल कोशिका में प्रवेश करेगा, बिल्कुल सही कथन है। दूसरा कथन अब अपने आप गलत हो गया, बाहर थोड़ी आएगा, अंदर ही जाएगा जल, ठीक है। ऐसे विलयन को अल्प परासरण दाबी विलयन कहते हैं, बिल्कुल सही कथन है, इसको अल्प परासरण दाबी विलयन साथियों कहा जाता है। इसमें जल जो वो कोशिका के अंदर प्रवेश करता है, अल्प परासरण दाबी विलयन कहलाता है, जिसकी वजह से क्या होती है, कोशिका के अंदर जल प्रवेश करेगा तो कोशिका फूल जाएगी, कोशिका क्या हो जाएगी, फूल जाएगी साथियों, ठीक है।
तो आपका आंसर जो बनेगा यहाँ पर केवल दूसरा कथन आपका गलत है, यानी कि ऑप्शन सी आपका सही उत्तर रहेगा। ये आपका प्रश्न, स्क्रीनशॉट आप चाहो तो ले सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा विस्तार में भी चीजें दी गई हैं। अल्प परासरण दाबी विलयन क्या है देखिएगा। यदि कोशिका को तनु विलयन, समझ गए मतलब तनु विलयन का यानी जल ज्यादा है, ठीक है, यानी कि कोशिका में जो जल है उससे ज्यादा जल है विलयन के अंदर, ये समझिएगा आप, यानी कि जल बाहर ज्यादा है, पतला घोल है। तनु विलयन वाले माध्यम अर्थात जल में शक्कर अथवा नमक की मात्रा कम और जल की मात्रा ज्यादा है में रखा गया, कोशिका को रख दिया हमने तनु विलयन में, तो जल परासरण विधि द्वारा कोशिका के अंदर चला जाएगा। अभी मैंने आपको बताया, ऐसे विलयन को अल्प परासरण दाबी विलयन कहते हैं, ठीक है। ऐसे विलयन को अल्प परासरण दाबी विलयन कहा जाता है। आगे देखिए, जल के अणु कोशिका झिल्ली के दोनों ओर आवागमन करते। अब ऐसा नहीं है कि अल्प परासरण दाबी यानी तनु विलयन में डाल दिया तो सिर्फ अंदर ही घुसेगा जल, ऐसा नहीं है, बाहर भी आता है। लेकिन अंदर जाने वाले जो जल की मात्रा है वो बहुत ज्यादा होती है, इसलिए शुद्ध रूप से अगर देखा जाए तो अंदर प्रवेश ही करता, बाहर नहीं आता, ये हम मानते हैं, ठीक है। तो आवागमन करने के लिए स्वतंत्र होते हैं, लेकिन कोशिका के अंदर जाने वाले जल की मात्रा कोशिका से बाहर आने वाले जल की मात्रा से अधिक होती है। इस प्रकार शुद्ध परिणाम यह होगा कि जल कोशिका के अंदर गया, इससे कोशिका फूलने लगेगी, इससे कोशिका फूलने लगेगी। और इसी के ऊपर आधारित एक प्रश्न हाल ही में, हाल ही में पूछा गया साथियों, एक प्रश्न ग्राम सेवक में, मेन एग्जाम में, ठीक है। बहुत आसान प्रश्न है, आप आराम से आंसर कर दोगे। दूसरा, यदि कोशिका को ऐसे माध्यम या विलयन में रखा जाए जिसमें बाह्य जल की सांद्रता कोशिका में स्थित जल की सांद्रता के ठीक बराबर है, तो कोशिका झिल्ली से जल में कोई शुद्ध गति नहीं होती। ऐसे विलयन को समपरासरण दाबी विलयन या समपरासरी विलयन कहते हैं। यानी कि परासरण दाब दोनों तरफ बराबर है तो जल कहीं नहीं जाएगा, जल वहीं का वहीं स्थिर रहेगा, पानी में डाल दो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। जल कोशिका झिल्ली के दोनों ओर आता जाता है, लेकिन जल की मात्रा अंदर, जल की जो मात्रा अंदर गई उतनी ही बाहर आ जाती है। इस प्रकार व्यापक रूप से जल की कोई गति नहीं हुई, इसलिए कोशिका के माप में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। ऐसा विलयन समपरासरण दाबी विलयन कहलाता है। तीसरा है, यदि कोशिका के बाहर वाला विलयन अंदर के घोल से अधिक सांद्र है, यानी कि बाहर गाढ़ा घोल है, उसमें कोशिका को डाला है, गाढ़ा घोल है मतलब उसमें पानी क्या है, कम है, पानी कम है यानी कि पानी की जो सांद्रता है वो कम है बाहर, कोशिका में पानी की सांद्रता ज्यादा है, तो ज्यादा सांद्रता से उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की तरफ पदार्थ जाता है, इसलिए कोशिका से जल क्या है, बाहर आ जाएगा। और जब कोशिका से जल बाहर आएगा तो कोशिका सिकुड़ जाएगी, है ना। जो किशमिश वगैरह बनाई जाती हैं, है ना, वो इसी सिद्धांत पे होती हैं साथियों। उससे क्या होगा, सांद्र विलयन में उनको डाला जाता है, जिससे कि उनका जो रस है वो बाहर आ जाता है, उनका जो पानी है वो बाहर आ जाता है और वो सिकुड़ जाते हैं। अंगूर को जब हम डालते हैं किसमें, अधिक आपके सांद्रता वाले विलयन में, अधिक सांद्र विलयन में यानी गाढ़े घोल में, ठीक है, सांद्र विलयन तो जल परासरण द्वारा कोशिका से बाहर आ जाएगा। ऐसे विलयन को अति परासरण दाबी विलयन कहते हैं। पुनः जल कोशिका झिल्ली के दोनों ओर आ जा सकता है, लेकिन इस स्थिति में क्या होगा कि कोशिका से अधिक जल बाहर आएगा और कम जल अंदर जाएगा। इसलिए शुद्ध रूप से क्या कहेंगे कि जल जो है वो बाहर आ रहा है और कोशिका सिकुड़ जाएगी, ठीक है, इसलिए कोशिका सिकुड़ जाएगी। परासरण इस प्रकार, हाँ, परासरण इस प्रकार विलयन की एक विशिष्ट विधि है जिसमें वर्णात्मक झिल्ली द्वारा गति होती है। ये आपको नहीं दिख रहा होगा, नीचे लिखा हुआ है जिसमें वर्णात्मक झिल्ली द्वारा गति होती है, ठीक है, ये लिखा हुआ बस, बाकी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ये जो है अगर इसका भी आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो। बाकी सही स्पष्ट बात यही है <clears throat> कि तनु घोल में, सॉरी, तनु घोल में रखा गया मतलब अल्प परासरण दाबी विलयन में रखा, ठीक है, सांद्र घोल में रखा गया मतलब अति परासरी विलयन में हमें र, अ, हमने रखा कोशिका को, और तनु विलयन मतलब अल्प परासरण दाबी विलयन, तनु विलयन अल्प परासरी, ठीक है, और सांद्र विलयन अति परासरी, ठीक है साथियों। तो स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हो। यदि कवच सहित अंडे को नमक के संतृप्त विलयन में रखें और पांच मिनट बाद उसका अवलोकन करें तो अंडे के आकार में क्या परिवर्तन होगा? यदि कवच सहित अंडे को नमक के सांद्र विलयन होना चाहिए था, नमक के सांद्र विलयन, नमक के हम सांद्र विलयन में रखें, ठीक है, नमक के सांद्र विलयन में अगर हम रखते हैं और पांच मिनट बाद उसका अवलोकन करें तो अंडे के आकार में क्या परिवर्तन होगा, ये अपना प्रश्न है, ठीक है। देखिए, अगर अंडे को आप कवच के साथ रखोगे तो कुछ भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि कैल्शियम कार्बोनेट का एक कठोर कवच होता है। अगर वो है तो फिर आप चाहे उसको प्योर पानी में रख दो, नमक पानी के घोल में रख दो, नमक चाहे कम रख लो चाहे ज़्यादा रख लो, कोई फर्क नहीं पड़ना, चाहे विलयन आपका तनु हो चाहे सांद्र हो, कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता साथियों। तो यहाँ आंसर आएगा कोई प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि वो कवच हटाया नहीं गया, कवच सहित तो लिख रखा है। यहाँ क्या लिख रखा है? कवच सहित। अगर कवच नहीं होता, है ना, कवच सहित नहीं होता, कवच रहित होता, कवच रहित होता तो क्या होता? तो कवच रहित होता तो ये होता, क्या होता? देखिएगा, सांद्र विलयन मतलब जल की मात्रा क्या है? कम है। अंडे में जो जल की मात्रा है वो ज्यादा है। ये अंडा रख दिया मैंने इसमें, अंडे में जल की मात्रा ज्यादा, यानी अंडे से जल बाहर आएगा, क्योंकि उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की तरफ आता है जल तो, है ना, कोई भी पदार्थ हो चाहे, तो जल उच्च सांद्रता यानी अंडे से बाहर की तरफ आएगा। ये बाहर वाला विलयन क्या है? सांद्र विलयन है। सांद्र विलयन मतलब नमक का मान, नमक का सांद्र विलयन मतलब नमक ज्यादा पानी कम, ठीक है। और अंडे में क्या है? पानी ज्यादा है इस विलयन से। अंडे के अंदर जो विलयन है उसकी बजाय बाहर वाला क्या है? सांद्र है। इसका मतलब ये होता है, ठीक है, यानी कि जल जो है वो बाहर निकलेगा, बाहर निकलेगा तो अंडा सिकुड़ जाएगा, ठीक है। तो अगर कवच रहित अंडे को, है ना, एक प्रश्न बन सकता है यहाँ से और ऐसे बना लो, कवच रहित अंडा होता ना तो फिर साथियों आपका आंसर क्या होता? अंडा सिकुड़ जाता है। और यदि कवच रहित अंडे को नमक के तनु विलयन में रखा जाए, तनु विलयन में रखा जाए, इसका मतलब क्या होगा? अंडा फूल जाएगा। क्यों? क्योंकि पानी फिर ज्यादा होगा उस बाहर, है ना। तो समझ गए होंगे आप, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा क्योंकि कवच सहित बोला है यहाँ पे, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट आप इसका भी लेना चाहो तो ले सकते हो। अगला प्रश्न अपना, निम्न कथनों पर विचार कर असत्य कथन का चयन करें। पहला, कोशिका झिल्ली का लचीलापन एक कोशिक जीवों में कोशिका के बाह्य पर्यावरण से अपना भोजन तथा अन्य पदार्थ ग्रहण करने में सहायता करता है। ऐसी प्रक्रिया को एंडोसाइटोसिस कहते हैं। कोशिका का लचीलापन, जैसे अमीबा होता है, ठीक है, अमीबा अपने पादप या कोशिका को ही विकसित करके क्या करता है, भोज्य पदार्थ को अपने अंदर ले लेता है, ठीक है, यही तो काम करता है अमीबा। दूसरा है, अमीबा अपना भोजन इसी प्रक्रिया द्वारा प्राप्त करता है और इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, भोजन प्राप्त करने की प्रक्रिया को एंडोसाइटोसिस, ठीक है। दोनों कथन बिल्कुल ठीक है। तो असत्य कथन के लिए बोला है तो न तो एक न ही दो, न तो एक असत्य है न दो असत्य है, दोनों ही सत्य हैं, ठीक है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ये प्रश्न आया हुआ है, ये प्रश्न आया हुआ है कि कोशिका भित्ति की उपस्थिति पौधों, कवक और जीवाणुओं की कोशिकाओं को बिना फटे किस माध्यम में मौजूद रहने में सक्षम बनाती। एज इट इज लाइंस लिखी हुई हैं आपकी एनसीईआरटी की नाइन्थ क्लास की बुक में, एज इट इज प्रश्न बनाया है। और ये प्रश्न साथियों कहाँ आया है, ये प्रश्न आया है ग्राम सेवक में, ठीक है। ग्राम सेवक का जो मुख्य एग्जाम हुआ है, है ना, उसमें ये प्रश्न जो है वो दिया गया था। तो इससे आप पता लगा सकते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं कि भाई सीधे सीधे आपकी जो बोर्ड की बुक्स है, है ना, सिलेबस भी अपना तो सिलेबस भी यहीं से है, तो जहां से सिलेबस है निश्चित है वहां से पेपर आपका बनेगा। तो इन किताबों को बड़े गौर से ध्यान से पढ़ें।
ये जो कोशिका का टॉपिक है, इसको बहुत डिटेल से, है ना, नाइन्थ की बुक में बहुत लगभग बहुत अच्छा दे रखा है। ऐसा नहीं है कि वो सब कुछ दे दिया, ऐसा भी नहीं है। आपको यहाँ टेक्निकल चीजें कम मिलती हैं, लेकिन ऐसे जो प्रश्न हैं उसमें भरमार ऐसे प्रश्नों की, और ऐसे प्रश्न बन जाते हैं साथी। ठीक है, सीधा सीधा पूछा गया। देखिए, तो आप जानते हो कोई भी चीज फटती कब है, गुब्बारा कब फटता है, जब वो फूलता है, यानी कि कोशिका फूलेगी, भाई फूलेगी तभी तो फटेगी ना। फटना कब होता है, जब कोशिका क्या फूलेगी, फूलेगी तभी फटेगी। और फूलेगी कब, जब पानी कहाँ जाएगा, पानी कोशिका के अंदर जाएगा, है ना। पानी, पानी कोशिका के अंदर जाएगा तभी तो फूलेगी वो, तभी फटेगी, है ना। प-, पानी कोशिका के अंदर गया, अंदर गया मतलब बाहर वाला घोल कैसा है, बाहर पानी की मात्रा ज्यादा है, यानी कि तनु विलयन है। तनु क्या है, विलयन है। और तनु विलयन को क्या कहते हैं, अल्प परासरी, अल्प परासरण दाबी या अल्प परासरी विलयन। अल्प परासरी के लिए यहाँ शब्द आइसोटोनिक, हाइपरटोनिक, हाइपोटोनिक। आइसोटोनिक यानी समपरासरी, समपरासरी ये होता है आइसोटोनिक। हाइपरटोनिक अति परासरी, हाइपर अति, हाइपर अति परासरी, हाइपोटोनिक यानी अल्प परासरी, अल्प परासरी। देख लीजिए, ये सीधा सीधा प्रश्न पूछा गया है। आंसर आपका तीसरा यहाँ पर सही हो जाएगा। तो इस हिसाब से प्रश्न जो है वो ये प्रश्न आया हुआ साथी, है ना, और बहुत आराम से अपन इसका आंसर दे सकते हैं। कोशिका भित्ति जो वो क्या करती है भाई, जाहिर सी बात है उसको जब अल्प परासरी में अपन डालेंगे कोशिका को तो वो फूलेगी, पानी अंदर जाएगा उसके, लेकिन जो कोशिका भित्ति है, है ना, वो उसको बाहर से मजबूती से पकड़ बनाए रखती है, उसके ऊपर उसको फटने से बचाती है। तो ये प्रश्न सीधा सीधा पूछा गया और आपको एक इसका सबूत भी दे देता हूँ। नाइन्थ क्लास की बुक की ये फोटो है साथी, ठीक है। नाइन्थ क्लास की जो बुक है उसमें कोशिका का जो चैप्टर है वो का वो यहाँ पे मैंने डाला है। देखो साफ लिखा है कि कोशिका भित्ति पौधों, कवक तथा बैक्टीरिया की कोशिकाओं को अपेक्षाकृत कम तनु विलयन यानी अल्प परासरण दाबी विलयन।
में बिना फटे बनाए रखती है। ऐसे माध्यम से कोशिका परासरण विधि द्वारा पानी लेती है। कोशिका फूल जाती है और कोशिका भित्ति के ऊपर दबाव डालती है। कोशिका भित्ति भी फूली हुई कोशिकाओं के प्रति समान रूप से दबाव डालती है। कोशिका भित्ति के कारण पादप कोशिकाएँ परिवर्तनीय माध्यम को जंतु कोशिका की अपेक्षा आसानी से सहन कर सकती है, क्योंकि पादप कोशिकाओं में क्या होती है, ये कोशिका भित्ति होती है, जंतु कोशिका में नहीं होती, इसलिए वो फट जाती है, ये फटती नहीं है। ठीक है, तो इसका स्क्रीनशॉट आप चाहो तो ले सकते हो। पहले तो इस प्रश्न का और फिर इस स्लाइड का स्क्रीनशॉट भी साथियों आप लोग ले सकते हो। ठीक है, अगला प्रश्न, कोशिका को रंगने के लिए हम किसका उपयोग कर सकते हैं? कोशिका को रंगने के लिए किसका उपयोग कर सकते हैं? आयोडीन विलयन, सेफ्रानिन, मेथिलीन ब्लू विलयन या उपरोक्त सभी। तो कोशिकाओं को रंगने के लिए साथियों हम लोग आयोडीन विलयन, सेफ्रानिन, मेथिलीन ब्लू विलयन तीनों का उपयोग कर सकते हैं। उपरोक्त सभी यहाँ पर सही उत्तर होगा। ये भी आपकी नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी बुक का प्रश्न है, है ना, देख सकते हो आप, बहुत अच्छा प्रश्न है। फिर है, निम्न में से सत्य कथन है। केंद्रक के चारों ओर दोहरे परत का एक स्तर होता है जिसे केंद्रक झिल्ली कहते हैं। क्या दोहरे परत की होती है? क्या दोहरी झिल्ली पाई जाती है क्या केंद्रक, इसके केंद्रक के बाहर? बिल्कुल पाई जाती है, सही कथन है। केंद्रक में क्रोमोसोम होते हैं यानी गुणसूत्र होते हैं जो डीएनए तथा प्रोटीन के बने होते हैं। डीएनए के क्रियात्मक खंड को जीन कहा जाता है, ये भी ठीक है। क्रोमोसोम में आनुवांशिक गुणों की जो सूचना होती है वो माता-पिता से डीएनए अणु के रूप में अगली संतति में जाती है, ये भी सही है। तो सारे कथन ठीक हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये प्रश्न भी अच्छा प्रश्न है, इसका भी स्क्रीनशॉट आप लोग चाहो तो ले सकते हो। निम्न कथनों पर विचार कर असत्य कथन छाटिए। पहला, जो कोशिका विभाजित नहीं हो रही होती है उसमें डीएनए क्रोमेटिन पदार्थ के रूप में विद्यमान रहता है। दूसरा, क्रोमेटिन पदार्थ के रूप में कहाँ होता है साथियों? ये केंद्रक में। ठीक है। दूसरा है, प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में केंद्रक झिल्ली नहीं होती है। ऐसे अस्पष्ट केंद्रक क्षेत्र में केवल क्रोमेटिन पदार्थ होता है। डीएनए के रूप में क्रोमेटिन पदार्थ होता है। ऐसे क्षेत्र को केंद्रक काय कहते हैं, केंद्रक काय कहते हैं, यानी केंद्रक का शरीर, केंद्रक काय कहा जाता है। ये ठीक है, दोनों कथन बिल्कुल सही है। तो असत्य कथन ढूंढना था, न तो एक नहीं तो दोनों सही है, इसलिए आ जाएगा आपका।
हाँ, क्रोमेटिन पदार्थ धागे की तरह की संरचनाओं के एक जाल का पिंड होता है। जब कभी भी कोशिका विभाजित होने वाली होती है तब यह क्रोमोसोम से संगठित हो जाता है। ठीक है, क्रोमोसोम से क्या हो जाता है, क्रोमोसोम में संगठित हो जाता है, यानी कि पहले तो ये धागे के रूप में ही होते हैं क्रोमेटिन पदार्थ, है ना, धागे के रूप की संरचनाएं होती हैं। जब कोशिका विभाजन होता है उसमें फिर ये जो गुणसूत्र में बदल जाती है संगठित होकर के। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं के लिए, एक मिनट, हाँ जी, प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं के लिए सही नहीं है। आकार प्राय छोटा, पाँच से सौ माइक्रोमीटर तथा एक माइक्रोमीटर जो दस की घात माइनस छः मीटर होता है। एक माइक्रोमीटर दस की घात माइनस छः मीटर होता है, सही है। केंद्रीय क्षेत्र बहुत कम स्पष्ट होता है इसमें, ये भी सही बात है। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में केंद्र जो क्षेत्र है वो कम ही स्पष्ट होता है क्योंकि केंद्रक झिल्ली नहीं पाई जाती है वहां पे। क्रोमोजोम एक होता है, गुणसूत्र इसमें एक ही होता है, ये सही बात है। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में एक होता है, बाकी यूकैरियोटिक में अनेक होते हैं। झिल्ली युक्त कोशिकांग इसमें अनुपस्थित होते हैं, यानी झिल्ली से रहित होते हैं कोशिकांग प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में, तो ये भी सही है, अपनी जगह बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ जो सही कथन नहीं है वो पूछा है, तो ये तो तीनों ही ठीक है, इसमें गलती है। गलती ये है कि आकार जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं का वो पाँच से सौ माइक्रोमीटर नहीं होता, पाँच से सौ माइक्रोमीटर तो आपका होता है यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक कोशिकाओं का आकार होता है इतना तो, ठीक है। प्रोकैरियोटिक का जो आकार होता है साथियों, इसका जो आकार होता है वो होता है एक से लेकर के पाँच माइक्रोमीटर, एक से लेकर के पाँच माइक्रोमीटर तक इसका आकार जो वो, सॉरी एक से लेकर के दस माइक्रोमीटर, है ना, एक से लेके दस माइक्रोमीटर तक इनका आकार जो वो होता है, ठीक है। चाहो तो इसका भी स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हैं। निम्न में से असत्य कथन या कथनों का सही कूट है। पहला, खुरदरी अंतर्द्रव्यी जालिका यानी आर ई आर राइबोसोम पाए जाते हैं। खुरदरी अंतर्द्रव्यी जालिका पर क्या पाए जाते हैं? राइबोसोम। सही है क्या? बिल्कुल ठीक है, राइबोसोम ही पाए जाते हैं। दूसरा है, चिकनी अंतर्द्रव्यी जालिका यानी एस ई आर वसा अथवा लिपिड अणुओं के बनाने में सहायता करती है। तीसरा, अंतःद्रव्यी जालिका से निर्मित प्रोटीन एवं वसा में से कुछ प्रोटीन तथा वसा कोशिका झिल्ली को बनाने में सहायता करते हैं। इस प्रक्रिया को झिल्ली जीवात जनन कहते हैं। हमने पढ़ा था अभी।
कोशिका झिल्ली या प्लाज्मा झिल्ली लिपिड एवं प्रोटीन, लिपिड यानी वसा, है ना, प्रोटीन की बनी होती है। तीसरा कथन बोलता है कि अंतःद्रव्यी जालिका में जो आर ई आर है जिसके ऊपर राइबोसोम पाए जाते हैं वो बनाते हैं प्रोटीन, एस ई आर पर बनता है वसा। तो ये जो प्रोटीन और वसा बना इसमें से कुछ प्रोटीन और वसा जो वो अप, जो अपनी झिल्ली है कोशिका झिल्ली, इसको बनाने में सहायता करते हैं, ठीक है, और इसे जीव, झिल्ली जीवात जनन कहते हैं, ठीक है। चौथा अपना पॉइंट है, कशेरुकी प्राणियों में यकृत की कोशिकाओं में खुरदरी अंतःद्रव्यी जालिका विष तथा दवा का निराविषीकरण करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। हमें असत्य कथन देखना था, तो देखिए तीसरा जो पॉइंट है ना वो बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है साथियों। प्रोटीन एवं वसा जो बनते हैं आर ई आर और एस ई आर के द्वारा, उसमें से कुछ प्रोटीन और वसा जो है वो कोशिका झिल्ली को बनाने में सहायता करते हैं, ये ठीक है। चौथा जो पॉइंट है ना उसमें गलती है, यहाँ आएगा आपका कशेरुकी प्राणियों में यकृत की कोशिकाओं में खुरदरी अंतर्द्रव्यी जालिका आर ई आर के द्वारा विष तथा दवा का निराविषीकरण नहीं किया जाता, बल्कि किसके द्वारा किया जाता है, एस ई आर के द्वारा किया जाता है, चिकनी अंतर्द्रव्यी जालिका के द्वारा किया जाता है विष तथा दवा का निराविषीकरण, ठीक है। तो आंसर क्या बनेगा यहाँ पे, असत्य कथन, तो केवल चौथा ऑप्शन आपका सही होगा। देखिए साथियों ये जो पॉइंट्स हैं ये नाइन्थ की बुक में दिए गए हैं, आपने आप लोगों में जिन जिसने ये बुक पढ़ी है वो तो इन प्रश्नों को बहुत आराम से कर लेगा, लेकिन जिन लोगों ने ये बुक नहीं पढ़ी है नाइन्थ वाली एनसीईआरटी की, उनसे ये प्रश्न होना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि ऐसे पॉइंट्स उसमें दिए गए हैं। लाइसोसोम का निर्माण होता है अंतर्द्रव्य जालिका द्वारा, गोल्जी उपकरण के द्वारा, रसधानियों के द्वारा, या इनमें से कोई नहीं। तो गोल्जी उपकरण के द्वारा लाइसोसोम का निर्माण होता है। अच्छा प्रश्न है, आसान प्रश्न है साथियों, है ना, सभी बुक्स में लगभग ये मिलता ही है पॉइंट। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला आपका प्रश्न है, लाइसोसोम में उपस्थित पाचक एंजाइम बनाए जाते हैं। लाइसोसोम है ना, कोशिका की आत्मघाती थैली जिसको हम कहते हैं, उसमें जो पाचक एंजाइम होते हैं जिसके द्वारा वह पाचन कर जा, जो जल अपघटनीय एंजाइम होते हैं या पाचक एंजाइम जो होते हैं जिसके द्वारा वह कोशिका के विभिन्न अपशिष्ट पदार्थों का पाचन करती है, है ना, तो वो जो पाचक एंजाइम है वो किसके द्वारा बनाए जाते हैं? एस ई आर के द्वारा, आर ई आर के द्वारा, गोल्जी उपकरण के द्वारा, या इनमें से कोई नहीं। अब गोल्जी उपकरण बनाता है लाइसोसोम को, गोल्जी उपकरण बनाता है लाइसोसोम को, लेकिन इसके जो पाचक एंजाइम हैं ये बनाए जाते हैं आर ई आर यानी कि आपकी खुरदरी अंतर्द्रव्यी जालिका के द्वारा। बहुत अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में आने योग्य प्रश्न है, है ना, देख लीजिएगा इसको।
सीधे सीधे प्रश्न स्क्रीनशॉट आप चाहो तो ले सकते हो। सीधे सीधे प्रश्न ज़रूर हैं, लेकिन दिक्कत आती है फिर भी। अगला प्रश्न अपना निम्नलिखित में से किसमें अपना सही स्वयं का डीएनए तथा राइबोसोम होते हैं? स्वयं का डीएनए, एक मिनट, ये प्रश्न दूसरा आ गया क्या? लाइसोसोम ये हो गया, लाइसोसोम में उपस्थित पाचक एंजाइम, ये देखिए पहले, हाँ जी ये देख लीजिए पहले। निम्न में से सत्य कथन है। पहला, लाइसोसोम कोशिका का अपशिष्ट निपटाने वाला तंत्र है, ये तो बात अभी हमने की है तो सही है। लाइसोसोम को कोशिका की आत्मघाती थैली कहा जाता है, ये भी बता दिए, भी ठीक है। गोल्जी उपकरण की खोज केमिलो गोल्जी ने, सारे सही हैं तो बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर चार ही इसका आंसर होगा। ठीक है, अगला आपका प्रश्न देखिए, अगला आपका प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें अपना सहयोग का डीएनए नहीं, अपने अपने स्वयं का, अपने स्वयं का डीएनए तथा राइबोसोम होते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया, प्लेस्टिड, रसधानिया, एक व दो दोनों। तो देखिए रसधानियों में तो नहीं होगा, लेकिन यहाँ दोनों में होगा। कौन से प्रकार का? सत्तर एस प्रकार का, है ना, सत्तर एस प्रकार का दोनों में स्वयं का डीएनए होता है, सत्तर एस प्रकार का राइबोसोम, राइबोसोम होता है। इसके अलावा दोनों में वर्ताकार डीएनए होता है, वर्ताकार डीएनए होता है। प्लेस्टिड में यानी लवक में ये द्विकुंडलित होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में एकल होता है। ये बात भी आप लोग ध्यान में रखें। एकल वर्ताकार डीएनए पाया जाता है किसमें? माइटोकॉन्ड्रिया में। एकल वर्ताकार, एकल वर्ताकार, एकल वर्ताकार डीएनए इसमें पाया जाता है द्विकुंडलित वर्ताकार डीएनए। ठीक है, तो ये बेसिक सा थोड़ा सा डिफरेंस है इसमें। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं अपने। एक और पॉइंट देखिए, यहाँ पे सत्तर एस प्रकार का राइबोसोम यहाँ होगा। अब सत्तर एस प्रकार है तो एक होता है अस्सी एस प्रकार का राइबोसोम, जो कि किसमें पाया जाता है? कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। अस्सी एस प्रकार का राइबोसोम कहाँ पाया जाता है? कोशिका द्रव्य में। अस्सी एस प्रकार का राइबोसोम कोशिका द्रव्य में पाया जाता है, कोशिका द्रव्य में पाया जाता है, एस सी एस प्रकार का, ठीक है। चलिए अगला अपना प्रश्न है कि निम्न में से असत्य कथन है। पहला, अंतःद्रव्य जालिका का कार्य कोशिका द्रव्य के विभिन्न क्षेत्रों के मध्य अथवा कोशिका द्रव्य के विभिन्न क्षेत्रों तथा केंद्रक के मध्य पदार्थों के परिवहन के लिए नलिका के रूप में कार्य करना है। दूसरा, माइटोकॉन्ड्रिया अपना कुछ प्रोटीन स्वयं बनाते हैं। तीसरा, क्रोमोप्लास्ट प्राथमिक रूप से अंगक हैं जिसमें स्टार्च, तेल तथा प्रोटीन जैसे पदार्थ संचित होते हैं। चौथा है इनमें से कोई नहीं। असत्य कथन अपने को बताना है, ठीक है। अब देखिएगा, अंतःद्रव्य जालिका का कार्य कोशिका द्रव्य के विभिन्न क्षेत्रों के मध्य, ठीक है, ये सही है साथी, नलिका के रूप में ही कार्य करना होता है इसको, ये ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया अपना कुछ प्रोटीन स्वयं बनाता है। माइटोकॉन्ड्रिया में राइबोसोम्स पाए जाते हैं, स्वयं का डीएनए भी होता है, ठीक है, स्वयं का डीएनए होता है, राइबोसोम भी उसमें पाए जाते हैं, आरएनए भी उसमें होता है, ठीक है। तो यहाँ कुछ प्रोटीन वो खुद का खुद ही बनाता है, ये भी सही है, तो ये कथन ठीक है। फिर क्रोमोप्लास्ट प्राथमिक रूप से अंगक है जिसमें स्टार्च, तेल तथा प्रोटीन जैसे पदार्थ संचित होते हैं। तो वो देखिए मुख्य रूप से लवक है ना, मुख्य लवक की बात करें तो क्रोमोप्लास्ट हो गया है ना, और आपका ल्यूकोप्लास्ट हो गया। तो जो क्रोमोप्लास्ट है वो तो कलर के लिए जिम्मेदार है, जैसे उसमें क्लोरोप्लास्ट है है ना, क्लोरोफिल हरित लवक जिसको हम बोल सकते हैं, तो क्लोरोप्लास्ट जो पत्तियों में हरा रंग है उसके लिए जिम्मेदार है। इसके अलावा केरोटीन है, जेंथोफिल है, उनकी वजह से फूलों का रंग जो वो आपका नारंगी पीला जो रंग होता है वो उनकी वजह से होता है। लेकिन जो ल्यूकोप्लास्ट लवक है, है ना, ल्यूकोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट जो है साथियों वो जिम्मेदार होता है भोज्य पदार्थों के संग्रहण के लिए, भोज्य पदार्थों के संग्रहण के लिए जिम्मेदार होता है ल्यूकोप्लास्ट। और ल्यूकोप्लास्ट तीन प्रकार का आपका होता है, एमिलोप्लास्ट, प्रोटोप्लास्ट और इलियोप्लास्ट। एमिलोप्लास्ट सबसे पहले होता है एमिलोप्लास्ट, जिसमें किसका संग्रह होता है, स्टार्च का।
एमिलोप्लास्ट, जिसमें स्टार्च का संचय होता है, स्टार्च संचय, एमिलोप्लास्ट, ठीक है। एक होता है इलियोप्लास्ट, इलियोप्लास्ट, इलियोप्लास्ट में संचय होता है साथियों तेल का, और एक होता है protoplast, protoplast, amyloplast, elaioplast, protoplast. Protoplast में संचय होता है प्रोटीन का, ठीक है, इसमें संचय होता है प्रोटीन का। ये ग्यारहवीं क्लास की जो एनसीईआरटी की बुक है उसमें दिया गया है, ठीक है, ये ग्यारहवीं की एनसीईआरटी का प्रश्न है। हाँ जी, निम्न कथन पर विचार करिए तथा सत्य कथन का चयन करना है। पहला, अधिकांश परिपक्व पादप कोशिकाओं में एक बड़ी केंद्रकीय रसधानी होती है, केंद्रीय रसधानी होती है। यह कोशिका की स्थिति को बनाए रखती है और यह अपशिष्ट पदार्थों सहित महत्वपूर्ण पदार्थों का संचय करती है। इसमें होती है पादप कोशिकाओं में, जो कि बिल्कुल सही बात है। उसके बाद में दूसरा, प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में कोई भी झिल्ली युक्त अंग नहीं होता है, उनके क्रोमोसोम के स्थान पर न्यूक्लिक अम्ल होता है और उनमें केवल छोटे राइबोसोम अंगक के रूप में होते हैं। ये भी सही है, हमने पढ़ लिया। तो सारे दोनों कथन अपने ठीक है, सत्य कथन बताना था, एक व दो दोनों यहाँ पर सत्य कथन आपके हो जाएँगे और यही इसका आंसर भी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। संरचनाओं के कौन से युग्म प्राय पादप और जंतु दोनों कोशिकाओं में पाए जाते हैं? कोशिका भित्ति हम <clears throat> सॉरी, कोशिका भित्ति जंतु कोशिका में नहीं होती, हमें पता है। न्यूक्लियस की बात करें दोनों में होता है। न्यूक्लियस और क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट जो कि एक लवक है, पादप में होता है, जंतु में नहीं होता। अंतर्द्रव्य जालिका और कोशिका कला, कोशिका कला बोल दो, कोशिका झिल्ली बोल दो, प्लाज्मा झिल्ली बोल दो, एक ही बात है। जंतु कोशिका में भी होती है, पादप में भी होती है। अंतर्द्रव्य जालिका जंतु पादप दोनों में होती है। कोशिका कला दोनों में होती है, कोशिका भित्ति केवल पादप में होती है। इसलिए यहाँ जो दोनों में है वो पूछा है अपने को, तो ऑप्शन तीन यहाँ पर आपका आंसर जो वो हो जाएगा। ठीक है साथियों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपका प्रश्न है, कोशिका के निम्नलिखित में से किस अणुकाय में दोहरी झिल्ली अनुपस्थित है, यानी दोहरी झिल्ली युक्त नहीं है जो? केंद्रक, माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम और हरित लवक। याद रखिएगा, केंद्रक, माइटोकॉन्ड्रिया, हरित लवक तीनों ही दोहरी झिल्ली युक्त कोशिकांग है, जबकि लाइसोसोम एकल झिल्ली युक्त कोशिकांग है। तो यही इसका उत्तर भी रहेगा। हाँ जी।
जंतु कोशिका क्योंकि उसमें पादप कोशिका से भिन्न होती है, किस कारण से भिन्न होती है? पहला, जंतु कोशिका पादप कोशिका से भिन्न क्यों होती है, उसके रीजन से पहला, सॉरी, पहला रीजन है कोशिका भित्ति नहीं होती है, तो सही है ये कथन भी अपना। दूसरा, हरित लवक नहीं होते, ठीक है। तीसरा, तारक के अंदर होते हैं। चौथा है हीमोग्लोबिन होते हैं। अच्छा, जंतु कोशिका जो होती है उसमें तारक केंद्र पाया जाता है, ठीक बात है। हीमोग्लोबिन होते हैं, यह भी ठीक बात है। हरित लवक नहीं होते, बिल्कुल सही बात है, ये जंतु पादप कोशिका में ही होते हैं। कोशिका भित्ति भी इसमें जंतु कोशिका में नहीं होती, ये भी ठीक है। तो सारी बातें ठीक है, उपयुक्त सभी आपका आंसर यहाँ पर रहेगा। इन चारों ही चीजों में जंतु कोशिका जो पादप कोशिका से भिन्न होती है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा कथन प्राणियों के संबंध में स्तंभ कोशिकाओं के प्रत्यारोपण के संदर्भ में असत्य है? एक, ये प्राणी में जीवन भर स्वयं गुणन करती है। दूसरा, ये अंगों के क्षतिग्रस्त ऊतकों की मरम्मत करती हैं। तीसरा, ये एक या अधिक प्रकार की विशिष्ट कोशिकाओं को बनाने की क्षमता रखती है। और चौथा, ये केवल भ्रूण में पाई जाती हैं, ये गलत है। केवल भ्रूण में थोड़ी पाई जाएँगी, केवल भ्रूण में पाई जाती तो फिर प्रत्यारोपण की बात ही कहाँ आती ना, प्रत्यारोपण की बात ही कहाँ आती फिर। भ्रूण है ना, बाहर शिशु का जब जन्म होता है उसके बाद में वयस्क होता है, वो धीरे धीरे बुढ़ापे की तरफ जाता है, तब भी स्तंभ कोशिकाएँ होती हैं। तो केवल भ्रूण में पाई जाती है, ये गलत है। यही आपका आंसर रहेगा। ठीक है, थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन इसका दिया गया है। स्तंभ कोशिका यानी स्टेम सेल या मूल कोशिका ऐसी कोशिकाएँ होती हैं जिसमें शरीर के किसी भी, थोड़ा अलग हो जाता हूं आपको दिख जाए, हाँ जी, शरीर के किसी भी अंग को कोशिका के रूप में विकसित करने की क्षमता मिलती है। इसके साथ ही ये अन्य किसी भी प्रकार की कोशिका में बदल सकती है। जीव वैज्ञानिकों के अनुसार उन कोशिकाओं को शरीर की किसी भी कोशिका की मरम्मत के लिए प्रयोग किया जा सकता है। जैसे यदि हृदय एवं आंख की कॉर्निया की कोशिकाएँ खराब हो जाएँ तो उन्हें भी स्तंभ कोशिकाओं द्वारा विकसित कर प्रत्यारोपण उनका किया जा सकता है। ठीक है, स्तंभ कोशिकाओं को स्रोत या उनकी अवस्थिति के आधार पर इस प्रकार से वर्गीकृत कर सकते हैं। पहली है भ्रूणीय स्तंभ कोशिकाएँ, ये कोशिकाएँ भ्रूण में पाई जाती हैं। भ्रूण भ्रूणीय जन कोशिकाएँ यानी कि भ्रूणों के वर्षण या अंडाशय में पाई जाने वाली कोशिकाएँ जिसमें से ये विकसित होते हैं।
तीसरा, गर्भ स्तंभ कोशिकाएँ। ये कोशिकाएँ वयस्क भ्रूण जिसमें नाक नक्श दिखने लगते हैं उनमें पाई जाती है। इन्हें फीट्स स्तंभ कोशिकाएँ भी कहते हैं। इन्हें फीट्स स्तंभ कोशिकाएँ भी कहा जाता है, याद रखिएगा। गर्भ स्तंभ कोशिकाओं को फीट्स स्तंभ कोशिकाएँ भी कहते हैं। वयस्क स्तंभ कोशिकाएँ तो वयस्कों के शरीर में पाई जाने वाली कोशिकाएँ जो क्षमता के क्षमता के बहुसक्षम होती हैं, यानी विभाजन से अपने जैसी कोशिकाएँ बनाने के अलावा कुछ अन्य प्रकार की कोशिकाएँ भी ये बना सकती ठीक है। कोशिका चक्कर की किस अवस्था में गुणसूत्र मध्यवर्ती प्लेट पर व्यवस्थित हो जाते हैं? पहला है मध्यावस्था, ठीक है, मध्यावस्था यानी कि आपकी मेटाफेज, दूसरी पश्चावस्था एनाफेज, तीसरी अंतावस्था यानी टीलोफेज, और फिर है चौथा ऑप्शन पूर्व अवस्था यानी प्रोफेज। अब देखिएगा जो मध्यावस्था होती है, मध्यावस्था में गुणसूत्र मध्यवर्ती प्लेट पर जमा हो जाते हैं, तो यही इसका आंसर रहेगा। अगर हम बात करें कोशिका विभाजन की, तो समसूत्री विभाजन में सबसे लंबी अवस्था विभाजन की पूर्व अवस्था है प्रोफेज, सबसे लंबी अवस्था विभाजन की सबसे लंबी अवस्था, ठीक है। और विभाजन समसूत्री विभाजन की सबसे छोटी अवस्था है पश्चावस्था, ठीक है, सबसे छोटी अवस्था, सबसे छोटी अवस्था, ये लीजिए, ये सबसे छोटी अवस्था है। अब काफी बच्चे ये भी पूछते हैं कि सर कोशिका विभाजन का टॉपिक आएगा क्या, अपने सिलेबस में नहीं दिया गया है। कोशिका दिया गया तो कोशिका विभाजन भी पूछेगा, जाहिर सी बात है, प्रश्न आ ही सकता है उसमें। इसमें कौन सी पूछने वाली बात है, अब बताओ। अर्धसूत्री विभाजन में प्रथम पूर्व अवस्था का सही क्रम। देखिए जो अर्धसूत्री विभाजन है ना, उसमें जो पूर्व अवस्था प्रथम है या प्रोफेज फर्स्ट जिसको बोलते हैं, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, यहीं से प्रश्न बनेगा, अर्धसूत्री से बनेगा। तो इसमें कौन कौन सी अवस्थाएँ हैं, तो लेप्टोटीन है, जाइगोटीन है, पेकिटीन है, डिप्लोटीन तथा डाइकाइनेसिस है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही है, यही इसका साथियों क्या रहेगा, क्रम रहेगा। अच्छा प्रश्न है, ये भी पूछा जा चुका है, वैसे अपने राजस्थान में किसी एग्जाम में नहीं आया है, वैसे एग्जाम में आ चुका है। जीन विनिमय किस अवस्था में होता है, क्रॉसिंग ओवर। जीन विनिमय किस अवस्था में होता है, कोशिका जो अर्धसूत्री विभाजन होता है उसमें पूर्व अवस्था जो प्रथम है उसमें जाइगोटीन, डिप्लोटीन, पेकिटीन या डाइकाइनेसिस किस अवस्था में जीन विनिमय होता है तो पेकिटीन अवस्था में होता है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का उत्तर जो है वो साथियों रहेगा। ठीक है, सभी का सही होगा ये, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छे से आपको पढ़ाए हैं सब। अगला आपका प्रश्न देखते हैं, कोशिका चक्कर की कौन सी परावस्था में हिस्टोन प्रोटीन का संश्लेषण होता है? रीट में पूछा गया प्रश्न है, हिस्टोन प्रोटीन का निर्माण एस परावस्था में होता है और जीवन परावस्था में, जीवन परावस्था में क्या होता है? हिस्टोन प्रोटीन के लिए आवश्यक एमिनो अम्लों का संश्लेषण, एमिनो अम्लों का संश्लेषण। ठीक है, जीवन प्रावस्था में अगर पूछ ले हिस्टोन प्रोटीन के लिए आवश्यक एमिनो अम्लों का संश्लेषण किस अवस्था में होता है, तो वो होता है जीवन प्रावस्था में। और पूछ ले कि हिस्टोन प्रोटीन का संश्लेषण, तो वो होता है एस प्रावस्था में। ठीक है, अब देखिए अगला प्रश्न, राइबोसोम के संदर्भ में सही नहीं है, सही नहीं है। पहला है आपका कथन, राइबोसोम के यह सबसे छोटा कोशिकांग है, बिल्कुल सही बात है, सबसे छोटा कोशिकांग यही है। राइबोसोम के चारों ओर झिल्ली नहीं पाई जाती, अच्छा सही नहीं है वो बताना है। राइबोसोम के चारों ओर झिल्ली नहीं पाई जाती, बिल्कुल ये भी सही बात है, झिल्ली रहित रहित कोशिकांग है। उसके बाद में ये आर आर एन ए व प्रोटीन के बने होते हैं, ठीक है, सही है ये पॉइंट इतना यहाँ तक। फिर यूकैरियोटिक कोशिकाओं में सत्तर एस प्रकार के तथा प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में अस्सी एस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं, उपरोक्त सभी। तो सही नहीं है वो बताना है। तो यहाँ जो सही नहीं है वो ये है कि यूकैरियोटिक कोशिकाओं में साथियों 80 एस प्रकार के 80 एस प्रकार के पाए जाते हैं, जिसमें 60 एस और 40 एस, 80 एस में 60 एस और 40 एस जो है वो साथियों उप इकाई होती हैं, और प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में 70 एस प्रकार के जो वो राइबोसोम पाए जाते हैं, जिसमें 50 एस और 30 एस, है ना। वैसे आप देखोगे 80 एस में 60 एस और 40 एस जोड़ दोगे तो कितनी हो जाएगी, 100 एस हो जाएगी, लेकिन ये 80 एस के लिए उप इकाइयाँ हैं, ठीक है। तो यहाँ ये कथन गलत है, क्योंकि यूकैरियोटिक में 80 एस, प्रोकैरियोटिक में 70 एस प्रकार की पाई जाती है। अब देखिए एक बात यहाँ आप देखिएगा कि जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है ना, माइटोकॉन्ड्रिया, उसमें जो आपके राइबोसोम पाए जाते हैं वो 70 एस प्रकार के पाए जाते हैं। लवक में भी 70 एस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। लेकिन अगर हम बात करें जंतु कोशिका की, है ना, या यूकेरियोटिक कोशिका की बात करें, है ना, जंतु कोशिका नहीं, यूकेरियोटिक कोशिका की बात करें तो उसमें 80 एस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। लेकिन ये भी हम जानते हैं कि जो यूकेरियोटिक कोशिका है उसमें भी माइटोकॉन्ड्रिया होता है, लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया में सत्तर एस प्रकार की पाई जाती है। ये बात समझने की है। यानी कि हम ये बोल सकते हैं कि जो कोशिका होती है ना, कोशिका, उसमें जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो भी अपने आप में कोशिका है। किस प्रकार की? प्रोकैरियोटिक टाइप की कोशिका उसको हम लोग बोल सकते हैं। अगला प्रश्न, निम्न में से किस कोशिका द्रव्य कोशिकांग को यूकेरियोटिक कोशिकाओं के भीतर प्रोकैरियोटिक कोशिकाएँ माना जाता है? ये तो वही प्रश्न आ गया जो अभी मैंने आपको बताया है ना। वही इस कोशिकाओं को यूकेरियोटिक कोशिकाओं के भीतर, यूकेरियोटिक कोशिकाओं में क्या पाया जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया। और माइटोकॉन्ड्रिया में क्या पाया जाता है साथियों? सत्तर एस प्रकार का राइबोसोम, सत्तर एस प्रकार का राइबोसोम पाया जाता है प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में। तो सूत्र कणिका, कणिका या माइटोकॉन्ड्रिया एक ही बात है, यही इस प्रश्न का आंसर आपका बन जाएगा। सत्तर एस प्रकार का राइबोसोम इसमें पाया जाता है, जबकि यूकेरियोटिक में 80 एस प्रकार का पाया जाता है और प्रोकैरियोटिक में 70 एस प्रकार का राइबोसोम पाया जाता है। इसीलिए बोला जाता है कि सूत्र कणिका या माइटोकॉन्ड्रिया जो वो कोशिका के भीतर एक और कोशिका है। ठीक है, तो ये कोशिका से संबंधित कुछ प्रश्न रहे। मुझे पता है इस टॉपिक में और भी प्रश्न बन सकते थे, ठीक है, लेकिन ये जो सीरीज है एक रिवीजन के तौर पे है और दसवीं क्लास तक की जो एनसीईआरटी की बुक्स हैं उनको मैं क्लियर करवाना चाह रहा हूं। तो नाइन्थ की बुक में जो दिया था उससे एक्स्ट्रा ही आपको थोड़ा बहुत बताया है, ठीक है। तो उम्मीद करूंगा ये प्रश्न आपको ज़रूर से ज़रूर पसंद आए होंगे। इस टॉपिक में ढेर सारे प्रश्न बन सकते हैं, निश्चित बन सकते हैं और वो प्रश्न आपको करने भी चाहिए। प्रीवियस ईयर में जो पूछे गए प्रश्न हैं वो आप ज़रूर से ज़रूर करें। कोई भी एक बुक लेके आ जाइए, जैसे दिशा पब्लिकेशन की बुक है या एक आपके आ, उसकी भी मूमल की बुक आती है एक, है ना, मूमल की बुक भी आप लेके आ सकते हो। कोई भी एक बुक या अदर किसी पब्लिकेशन की है, जैसे किसी दूसरे पब्लिकेशन ने छाप रखी हो प्रीवियस ईयर प्रश्नों की, कोई भी एक बुक लेके आके आप इसको कर सकते हो। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर करो आप साइंस में। दूसरा, ये जो श्रृंखला है ना आपकी, जो एनसीईआरटी पर अपनी आधारित है, ये चल रही है, ये बहुत फ़ायदा आपको देगी निश्चित तौर पर। और प्यारे साथियों, मैं आपको दावा करता हूँ कि ये जो सिलेबस आपका बनाया गया है ना, है ना, ये जो सिलेबस आपको डिटेल से बताया गया है कि भाई ये ये टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं और सीधा सीधा एनसीईआरटी बुक्स में से वो टॉपिक्स आपको मिल रहे हैं, कहीं ना कहीं जब पेपर बनाया जाएगा तब आपको निश्चित ही वहाँ से सीधे सीधे प्रश्न देखने को मिल सकते हैं। सीधे होंगे लेकिन घुमा फिरा के लेगा प्रश्नों को। जैसे वो आपका जो अल्प परासरण दाबी वाला विलयन वाला प्रश्न था, जिसमें कोशिका झिल्ली कोशिका फटती नहीं है, वो वाला प्रश्न था। बहुत अच्छा प्रश्न था। ऐसे प्रश्न, हालाँकि वो लाइनें एज इट इज़ है एनसीईआरटी की बुक में, लेकिन वो लाइनें ज़्यादातर क्या, वो छुपी रहती हैं, वो कोई पढ़ता ही नहीं है उन चीज़ों को। थोड़ी सी क्या नीरस बुक्स हैं एक प्रकार से, इसमें इतना मज़ा नहीं आता पढ़ने में, क्योंकि भाषा थोड़ी कलिष्ठ है एनसीईआरटी की, लेकिन पढ़ लोगे तो साथियों मज़ा आए ना आए, नंबर अच्छे ज़रूर आ जाएँगे, है ना। इसलिए ध्यान से उनको पढ़ना है। और कोशिश मेरी यही है कि अगला जो टॉपिक है उत्तक का, उसमें भी नाइन्थ क्लास में जो उत्तक का टॉपिक दिया गया है उसके लगभग सभी प्रश्नों को हम लोग कवर करने की उसमें कोशिश करेंगे, ठीक है। उम्मीद करूंगा आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, और चैनल पर विजिट कर रहे हैं आप पहली बार, पढ़ाया हुआ अच्छा लग रहा है, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अच्छा नहीं लग रहा है, क्या दिक्कत है बता सकते हो, है ना। चलिए मिलेंगे हम अगले वीडियो में एक और नए टॉपिक के प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।